तो क्या हाल चाल भाई लोग, कैसे हो आप लोग? और आज इस वीडियो के अंदर दोस्त हम सब बातें करने वाले हैं iQOO के आने वाले flagship phone iQOO 11 Pro के बारे में, जिसके बारे में आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने देख पा रहे हो। योगेश बरार भाई साहब ने ट्विटर के ऊपर इस फोन की पूरी की पूरी स्पेक शीट अनवील कर दी है और ऑफकोर्स इस वीडियो के अंदर हम सब इसी फोन के बारे में बातें करने वाले हैं, जो, जो कि हाँ दोस्त आपको इसी साल Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 के साथ लॉन्च होता देखने को मिल जाएगा। तो ऑफकोर्स इस वीडियो को आप लोग पूरी लास्ट तक देख लो और स्टार्ट करते हैं फिर बिना कोई बकवास की जल्दी से इस वीडियो को। मैं और ऋषभ और आप लोग देख रहे हो ऋषभ टेक। और यहाँ पे भाई साहब जो सबसे पहली चीज आप लोगों को नजर आ जाएगी वो यहाँ पे ये है कि iQOO 11 Pro के बैक साइड पे यहाँ पे जो आधा से ज्यादा जो हिस्सा है वो डेडिकेट किया गया है यहाँ पे कैमरा मॉड्यूल को, और यहाँ पे डुअल टोन यहाँ पे पेंट आपको देखने को मिल जाएगा इस फोन के बैक साइड पे, जो कि ऑफकोर्स काफी ज्यादा प्रीमियम इस फोन को बना रहा है। फ्रंट साइड की जहां तक बात आती है तो काफी कुछ ही आपको S22 Ultra की तरह नजर आ जाएगा, जहां पे जो एजेस हैं इस फोन के वो यहाँ पे कर्व आपको देखने को मिल जाएंगे। ऑफकोर्स जो बेजल्स भी हैं वो भी यहाँ पे काफी ज्यादा माइनर रखे गए हैं। तो हाँ भाई साहब, ये तो हो गई इस फोन के लुक्स और डिजाइन की बात। और अब जहां तक बात ये आती है इस वीडियो के मेन पार्ट के बारे में, और यहाँ पे मैं बातें करना चाहता हूँ इस स्पेक शीट के बारे में जो कि योगेश बरार भाई साहब ने अनवील किया है। और जैसे कि आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने देख पा रहे हो, इनके हिसाब से इस फोन के साथ भी आपको Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है, जो कि किस फोन के साथ आने वाला है इसी साल, उस बारे में भी मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, जाके आप लोग देख लेना। फोन का नाम नहीं बताऊंगा, आप लोगों को वीडियो पे जाके पता चल जाएगा। लेकिन हाँ दोस्त, अब जहां तक बात ये आती है इस एसओसी के बारे में, तो मैं आपको बताना चाहता हूं इस प्रोसेसर को बेसिकली एंड ऑफ नवंबर या फिर अर्ली दिसंबर के अंदर लॉन्च कर दिया जाएगा। परफॉर्मेंस कितनी कमाल की होने वाली है, पावर एफिशिएंसी कितनी अच्छी होने वाली है, सारी चीजों के बारे में मैंने प्रॉपर एक्सप्लेनेशन कर रखा है पिछली वीडियो के अंदर, तो जाके आप लोग देख सकते हो। सेकेंडली, इस फोन के साथ iQOO 11 Pro के साथ आपको एक 2K screen देखने को मिल जाएगा, जो कि होने वाला है 6.78 इंचेस का। साथ ही साथ यहाँ पे ये जो एमोलेड डिस्प्ले है वो बेसिकली LTPO है, और यहाँ पे आपको 144 हर्ट्ज की हाई रिफ्रेश रेट का भी सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। साथ ही साथ iQOO 11 Pro के साथ आपको सैंतालीस सौ एम एच की बैटरी और पहली बार किसी iQOO के फोन के साथ आपको 200 वाट का charger out of the box दिया जा रहा है, जो कि ऑफकोर्स अपने आप में ही एक काफी कमाल की बात होने वाली है। एनीवेज, यहाँ पे और भी काफी सारे फीचर्स जैसे कि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर जो कि बेसिकली अल्ट्रासोनिक वाला होने वाला है। साथ ही साथ ये जो फोन होने वाला है वो आईपी रेजिस्टेंट होने वाला है। और अब वैसे कैमरास की जहां तक बातें आती है तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि iQOO 11 Pro के साथ कैमरा सेटअप को जो आपको ऐसा देखने को मिल जाएगा कि यहाँ पे आपको एक प्राइमरी 50 मेगापिक्सल का मेन शूटर देखने को मिल जाएगा, जो कि और कोई नहीं बल्कि सोनी I am x eight sixty six का होने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको एक 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और एक 14 से 16 मेगापिक्सल के आसपास का यहाँ पे टेलीफोटो लेंस का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। जो सेल्फी शूटर होने वाला है इस फोन के साथ वो यहाँ पे 16 मेगापिक्सल का होने वाला है। और भाई कैमरा इन रियल लाइफ कैसा होने वाला है इस बारे में अभी से कुछ भी नहीं कहा जा सकता जब तक ये फोन नहीं लॉन्च कर दिया जाता। बाकी इस वीडियो के लिए तो भाई इतना ही था, और आने वाले टाइम पे iQOO 11 Pro से रिलेटेड भाई कुछ भी नया निकल के आता है तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, वीडियो आपको इसी चैनल पे देखने को मिल जाएगी और उसके लिए करना पड़ेगा आप लोगों को इस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो पे चपकाना पड़ेगा लाइक। और चलो फिर मैं मिलता हूँ आप लोगों से किसी और वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।